तो उन जोना पहले हेल्थ मिनिस्टर ने एक स्टेट वाइस कितनी मेडिकर सीट से एंडिया में उसका ब्यारत या पार्लिवन्ट में वैसे ये डेटा और मेरा दिल कर रहा है कि आपके सामने एक डिफेंट टाइप का अलेशिस पेश करूँ और खेती वीडियो मैंने दो सल पहले भी बनाया था विच इस इंपॉर्टेंस ऑफ डोमिसाइल और कई चीर डिसकस करें के ब्यॉंड दी नॉर्मल को सीजर सबसे पहली बात यह देखि यह टोटल हमारे पास 91,927 विल अब तकरीव नैंटीटीटू थाउजड सीट से एस अफ नाव और जैसा ही हम चानते हैं कि कोई उमीद है कि तीन से चारजा सीटें बढ़ सकती है एज दी काउंसलिंग प्रोसेस्स विल भी अप्रोच ठीक है अब जो मुझे अच्छा लग सब्सक्राइशन आर्मी कॉलिज ऑफ मेडिकल साइंस प्रैविट में गिना जाता है अलाउमी धंदर्थ तो यह जो आठ कॉलिज हैं इसमें दिल्ली भी गिना गया है क्योंकि स्टेट वे स्टेट का भी हो रहा था तो LHMC मौलानाजाद, UCMS, AIMS यह चार हो गए वर्दबर अब कर दो मास्टेर वो मौली में जो पांच माप भुला था तो फिर आपर पांच हो गए थे जब कि टोटल प्रैविट प्रैविट पड़ी सेवन है पंजाब में तो टोटल मिलाके यह सत्रा सव पचास हो जाते हैं तो आप देखेंगे और पांच के अंदर इमस है और फिर आपका लुद्याना वाला CMC लुद्याना भी इसमें आते हैं अब इंटर्सिंग चीज़ देखें क्या है सबको मालूम है कि इंडिया में हए सीटे तमिलाडू में हैं 10,725 प्राइवेट प्लस सरकारी मिलागे तो अगर आप सिर्कारी देखें जो पहला कॉलम है तो भी आप देखेंगे और देखें इस इन सीटों पर दिम्ड भी काउंट हो रही है जो सब सीटे हैं जासे हम जानते हैं तमिलाडू करनाटर का मरास्त्र में मैं मैंसें मुंड बहुत महेंगी होती है पर हम सरकारी की बात करें तो भी तमिलनाडू हईस्ट है 5,225 उसको और महाराश्च्टा भी काफी ऊपर था चाज़र राट तो चाज़र राट शों काई में नाग्ड ऽयूपी की पौपुलेशन कितनी है और पौपुलेशन से भी ज़ाजाना में पास इक डेटा में को मिला और भी जोख ज़़ने लगा और ये मैं किसी और की वपसेट लि लेकिन अब यह पच्चे वो हैं जो दिल्ली से पेपर हैं बैटे जैसा कि हम जानते हैं कि हमें यह भी दिख गदा डिल्ली वालों को कि जो लोग हर्याना यूपी राइं आसपास रहते हैं या कुछ भिहार से भी बच्चे हैं वो कोचिंग करने दिल्ली आ जाते हैं लेकिन असली में जो दिल्ली को क्लेट करते हैं वो इससे कहीं जादा हो जाती है वो जाते हैं 30,000 के आसपास और यहीं पर आजाते हैं कॉंपटिशन की 30,000 काइंड ऑफ क्वालिफाइड बच्चों के लिए हमारे पास सीटें कितनी हैं दिल्ली में सरकारी और उसके मुगाबले आंध्रा में ठीक हम से दो देखिए इसमें एमस भी है जो भी सेंटरल है पर चलो और आंध्रा प्रदेश में हो जाती है डबल विचिस 2485 जबकि आंध्रा प्रदेश में जो क्वालिफाइड बच्चे हम सरक 49 जार तो यह कुछ चीजे हैं जिसे आपको को बिहार देखिए जोंस तरह करता है वेरी हाई कॉलिफाइड आंध्रा से ज्यादा कॉलिफाइड बच्चे बिहार के लेकिंद सीटों की आब बात करेंगे बिहार में सरफ 1515 प्राइविट गवर्मेंट सीटें गॉवर्मेंन सीटों के मामलें और क्वालिफएड के मामल जाता है और प्राइवेट में हम जानते हैं तो यह होगे कुछ और इसके अलावा हिमाचन देखिए सबसे इंटरस्टिंग जो मैं मेशा कहता हूँ साथ सो सतर एंबीबेस की सीटे और आप इसको कंपेर कीजिए क्वालिफाइड बच्चों से तो आप पता चलेगा सिरफ आठ हजार बच्चे वहलब आठ हजार बच्चों पे साथ सो सरकारी सीटे इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि सबसे जो अच्छी लॉट्री है वह हिमाच की तरह है और उत्राखंड में भी ठीट ठाक से सरकारी कॉलेजिस हो जो जाता है तो एमस को महटा भी दे तो भी काफी हाई प्रपोर्शन है सरकारी सीटों का और उसका मुकाबले जैसे हमने डिसक्स किया कि जो स्ट्रगल कर रहे हैं जो हम जानते हैं दिल्ली बिहार हर्या जाना राजस्थान फो डैट मैंटर टोटल तीन अजा सरकारी सीटे हैं लेकिंगे जो क्वालिफाइड बच्चे हैं वो तैससत हजार है और फिर से रिपीट कि जो बाहर से पढ़ते आते हैं एलन कोटा में वो इसमें क्लूड नहीं होते हैं सबसे चार स्टेट जो सबसे कॉंपटिटिव हैं सीटों के लिए वो हैं दिल्ली हर्याना बिहार और राजस्थान यूपी भी ठीट है उत्राखन के गराब डूमे साही लो तो बहुत असान है अपने लाइफ और हिमाचा के लिए बहुत असान है पंजाब की बात करें देखें सरफ दस जार बच्चों ने कॉलिफाई किया तो खर्याना से आदे बच्चे हैं खर्याना में बाहित जार दे पंजाब में दस जारे सीटे हैं जबकि हरियाना के पास भी आट सुर करीब सीटे थे साथ सुली कम और पंजाब में जो कॉलिफाई की बच्चे को आदे थे और फिर आपको पता ही है कि पंजाब में तो प्रैवेट सीटों में भी सबसीडी है पंजाब को बनाया गया है इसी विजह से प्रैक्टिकली स्पीकिंग मध्यप्रदेश में अगर आप देखेंगे तो कि दो हजार तो सरकारी चिटे थी लेकिए उनिस सों को भी अब सरकारी में गिल लेजिए तो चार जार चिटेन को मिल जाती है सिर्फ चपीज़ार बच्चों के लिए और फिट से आप बाबर कंपेर कीजिए इसको हर्याना बिहार राजस्थान की काउंट्स में 26,000 वध्य इसको बाइब काफी सारे हैं और प्राइवेट हम जानते हैं कि महां फीस कम रहती है और के ला भी अपना भी कॉंबरिटिव स्टेट है फोर गवर्नमेंट सीट्स जासे कि पंदरा सो पच्च्पन ही सीटे हैं जबकि महां कॉलिफेड बच्चे बहुत ज्यादा थे सब्सक्राइब करते हैं कि काफी फैदा हो जाता है कि आप कहां रहते हैं और उसे आप कौन से सीट मिलने वाली है आपको काफी फरक और काफी अडवांटेज मिल जाता है इस बात का तो तो यह एक चोटास अनलेसिस था और हम जानते ही हैं कि और इंडिया कोटा में आप किसी भी स्टेट में रहते हो तो आप 15 परसंट ऑफ गवर्मेंट सीट के लिए लिजीबल होते हो राइट तो वो इसके अंदर आ जाएगा अडल से स्टार्ट होने वाला है और यह एक और भी हमने आलटेवे लिखा दाओ तो गर आपको नजर या रहे हैं कि इससे में इंडिया में गवर्मेंट सीटे प्राइवेट सीटों से तक्रीबन चार अजार जाद हैं ठीक है तो नमस्कार आप पर दें शुप हो ऐसे और इंटरस्टिक ब्लॉक्स आपको पढ़ने हो तो हमारी वेबसाइट gkworks.in पे आपको काफी अच्छे च्छे आर्टिकल्स आप ये रिसेट न्यूज में पढ़ सकते हैं और इंप्वार्टन अबडेट के अंदर जाके भी आपको काफी इंफोर्मेशन मिल जाएंगे ठीक ह आपको दिन शुभू नमस्कार